नमस्कार, मैं अमृता पांडे, आप देख रहे हैं The Bihar Top. Bihar एक ऐसा राज्य है जहां अवैध और प्रतिबंधित चीजें आसानी से लोगों को उपलब्ध हो जाती है। आपको बता दें कि bihar तस्करी के मामले में सबसे आगे नजर आ रहा है, चाहे बात हम शराब तस्करी की करें या फिर हथियार तस्करी की करें या फिर जानवरों की तस्करी की करें, सभी मामलों में bihar चरम सीमा पे है अभी। अब स्थिति ऐसी है कि अन्य राज्यों से लोग bihar में तस्करी के लिए आ रहे हैं। आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल के तीन हथियार तस्करों को munger police ने गिरफ्तार किया है। आइए पूरी खबर आपको बताते हैं। bihar के munger शहर के श्रवण बाजार अशोक स्तंभ के समीप सोमवार को कोतवाली पुलिस ने हथियार पेन पिस्टल की खरीद बिक्री करने वाले पश्चिम बंगाल से तीन अपराधियों को गिरफ्तार किया है। इन हथियार तस्करों के पास से सात पेन पि'स्टल, चौदह पेन पि'स्टल का कारतूस और एक लाख नब्बे हजार रुपये नकद बरामद किया गया है। पुलिस ने जिन हथियारों पुलिस ने जिन हथियार तस्करों को गिरफ्तार किया है उसमें से दो पश्चिम बंगाल के रहने वाले हैं, जबकि एक पेन पि'स्टल आपूर्ति करने वाला munger का तस्कर बताया जा रहा है। इस मामले की जानकारी देते हुए अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी सदर राज, राजेश कुमार ने बताया कि सोमवार को शहर के बाटा चौक के समीप कोतवाली थाना अध्यक्ष धीरेन्द्र पांडे ने वाहन चेकिंग अभियान चलाने के तहत इन तीनों को गिरफ्तार किया है। इसी दौरान पुलिस को देखकर ट्रिपल लोड बाइक सवार भागने लगे, जिसे खदेड़ कर श्रवण बाजार अशोक स्तंभ के पास पुलिस ने पकड़ लिया। जब पुलिस ने तीनों की तलाशी ली तो उनके पास से सात पेन पि'स्टल, चौदह कारतूस और एक लाख नब्बे हजार रुपए की नकदी की बरामदी हुई है। पुलिस ने तीनों का मोबाइल और बाइक जब्त कर लिया है, जबकि मुफस्सिल थाना क्षेत्र के मिर्जापुर बरदाहा गांव निवासी मोहम्मद जमशीर उर्फ नफरू पश्चिम बंगाल के उत्तर 24 परगना जिला के गोपालपुर थाना के क्षेत्र गोपालपुर थाना क्षेत्र के क्षमता मीठापुर निवासी विलियम मंडल को भी गिरफ्तार किया गया है। पेन पि'स्टल की खरीद के लिए बंगाल से तीन अपराधी bihar पहुंचते हैं और यहां से तस्करी कर अब यहां से जाने की तैयारी में है। इस बीच munger police ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। बताया गया कि मोहम्मद जमशेर उर्फ नफरुल कुख्यात हथियार तस्कर है, जो पहले भी जेल जा चुका है। उसने बचने के लिए बहुत पहले ही पेन पि'स्टल व उसका कारतूस मंगा रखा था, लेकिन उस हथियार का खरीद उसने नहीं मिल पाया। इसके बाद उसने पश्चिम बंगाल के तस्करों से संपर्क किया।
इसी हथियार को खरीदने के लिए आराम मंडल व विमिल मंडल मुंगेर आए थे। जमशेर पश्चिम बंगाल के तस्कर को सुरक्षित स्थान पर ले जा रहा था, इसी दौरान गिरफ्तार हो गया। गिरफ्तार तस्कर ने बताया कि पच्चीस हजार की दर से प्रति पेन पिस्टल की उसने खरीदारी की थी, जिसे लेकर वह शाम में आज पश्चिम बंगाल ट्रेन से लेकर जाने वाला था। पेन पिस्टल को लेकर हथियार विशेषज्ञों ने बताया कि यह एक बेहद ही घातक हथियार है, जिसका इस्तेमाल खुफिया एजेंसियों द्वारा किया जाता है, क्योंकि यह एक ऐसा हथियार है जिसे शर्ट के पैकेट में रखकर भी इस्तेमाल किया जा सकता है और इसका भनक भी किसी को नहीं लगेगी। इसका इस्तेमाल ज़्यादातर हाई वॉल्यूम टारगेट को मारने के लिए किया जाता है। यह एक साइलेंस किलर है। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान यह हथियार अस्तित्व में आया था, लेकिन मुंगेर शहर में इसका मिलना बड़ी बात है। यह मुंगेर में नहीं बनता है। इसे ऑपरेटर कर इसको ऑपरेट करना काफ़ी आसान है। पेन का ढक्कन खोलने और उसका टॉर्किल ढाले में डालने से काफ़ी छोटा है। धक्का देने के बाद यह फायर हो जाता है। यह एक घातक हथियार है। इसका इस्तेमाल शर्ट के पैकेट में रखकर अपराधी आसानी से कर सकते हैं। आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल के तीन तस्कर जो हैं उसको munger police के द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया है। उनके पास से सात पेन पिस्टल, चौदह उसकी गोलियों के साथ साथ एक लाख नब्बे हज़ार रुपये की बरामदगी की गई है। साथ ही यह जो हथियार उन लोगों के पास से मिली है वो आज शाम की ट्रेन से उसे लेकर पश्चिम बंगाल जाने वाले थे। इसके दौरान munger police ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। हमारे वीडियो को यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।